दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे okinawa dual electric scooter के बारे में। इसे आप मोपेड भी कह सकते हो क्योंकि ये उसी की तरह लगती है। और okinawa इसे कहता है इंडिया का first customizable B to B electric scooter, यानी बिजनेस से बिजनेस काम आने वाला। गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि ये स्कूटर जो है टेक ओवर कर लेगा बहुत से इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स को, क्योंकि जो इसके स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। जैसे कि इसकी सिंगल चार्ज में जो Range है वो है 130 किलोमीटर की, जो इसकी प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। इसी के साथ इसकी जो कैपेसिटी है वो भी 200 किलो की है, जो कि काफ़ी अच्छी लोडिंग कैपेसिटी है। और इसे चलाने के लिए किसी भी तरह के रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस की ज़रूरत नहीं है, तो इसे बिना किसी टेंशन के चलाया जा सकता है, ना इस पर कोई चालान वगैरह होगा। दो कलर में आता है ये, फायर रेड और सनशाइन येलो। अब okinawa यहाँ पे कहते हैं कि ये जो डुअल ई स्कूटर है ये ऐसी पोटेंशियल रखता है कि ट्रांसफॉर्म कर देगा डिलीवरी सेक्टर को, और इसमें हमें कस्टम फीचर भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि कंपनी की नीड होगी उसी हिसाब से इसे कस्टमाइज किया जा सकता है। इसमें आप चाहे तो कोल्ड स्टोरेज रखवा सकते हैं पीछे, या फिर आप कैरियर रखवा सकते हैं, तो इसमें कस्टमाइजेशन के काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, जो कि डिलीवरी वाली कंपनियों की खासी ज़रूरत होती है। जो उसकी लोडिंग कैपेसिटी है वो इंडिया में तो मेरे हिसाब से अभी तक सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा मैंने किसी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर में इतनी कैपेसिटी नहीं देखी है। तो 200 किलो तो सही में ही बहुत अच्छी लोडिंग कैपेसिटी है। बात करते हैं स्कूटर की पावर की, तो इसमें 250 वॉट की electric motor का यूज़ किया गया है, जिसे मैक्सिमम स्पीड मिलती है 25 किलोमीटर पर आवर की। तो ये एक स्लो स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है, बट 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड बहुत से लोगों को पसंद नहीं आती है। जो डिलीवरी व्हीकल्स होते हैं उनमें 25 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ठीक ठाक होती है, because उन्हें गलियों वगैरह में घूमना पड़ता है, तो वहाँ पे स्कूटर इतनी स्पीड वैसे भी नहीं पकड़ता, but as a delivery vehicle ये स्पीड ठीक ठाक है। उसके बाद बात करते हैं इसकी लिथियम आयन बैटरी की, जो कि है 48 वॉट 55 एम्पेयर की। ये एक डिटैचेबल बैटरी है जिसे 80% चार्ज किया जा सकता है सिर्फ डेढ़ घंटे के अंदर, बट इसे 100% चार्ज करने में लग सकते हैं 4 से 5 घंटे, और फुल चार्ज करने के बाद इससे 130 किलोमीटर की क्लेम्ड Range मिलती है। वैसे okinawa कहता है कि इसे पर्सनल यूज़ के लिए भी लिया जा सकता है, बट इनका प्राइम फोकस है डिलीवरी व्हीकल्स में। जो कंपनियां होती हैं जिनका काम डिलीवरीज का होता है वहां पे इसका ज़्यादा यूज़ किया जाएगा। तो गाइज, हमेशा की तरह मैं आपकी राय ज़रूर जानना चाहूँगा कि आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल कैसा लगा, सस्ता लगा, महंगा लगा, अच्छा लगा या बेकार लगा, कॉमेंट्स में ज़रूर बताना। और वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देखा है तो आपका thank you. मिलते हैं गाइज अपनी नेक्स्ट वीडियो में।